केके आर के नए कैप्टन श्रेयश आयर जोकी श्री लंका के खिलाफ जबरदस्ट बल्लेबाजी की थी। और अब वो अपनी टीम यानी केके आर के साथ जुर चुके है जिस तरह से नेट में तयारी करते नजर आए। ऐसा लग रहा है दोस्तों जिस तरह से वो इंडियन टी के और अपने सभी खिलाडियों से बात करते नजर आए। तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इस बार के के आर आई पील 2022 का टाइटल जीत पाएगी कॉमेंट करके जरूर बताएं।